Hello everyone, welcome to Eduworld. And इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं कि जो भी यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया गया ना, जो पावर में दिया गया है कि आठ के पावर पाँच प्लस आठ के पावर पाँच और प्लस आठ के पावर पाँच और प्लस आठ के पावर पाँच, मतलब जो ये आपको ये क्वेश्चन दिया गया ना वो क्या है, पावर में है, और हमें इससे पूछ लिया है कि इसका आंसर क्या होगा। तो सिंपली आपको यहाँ से क्या करना है कि पहले आपको ना इसमें से कॉमन लेना है। हम कॉमन क्या लेंगे, तो आप देखिए कि आठ के पावर पाँच यहाँ भी है और आठ के पावर पाँच यहाँ, मतलब ये क्या है, चारों जगह है कि नहीं। तो यहाँ से हम अगर आठ के पावर पाँच ले ले कॉमन, तो बताइए यहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा, प्लस यहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा, फिर यहाँ पे वन, फिर वन, फिर वन। देखिए ये हमने कैसे किया, जब आप इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे इतना मिलेगा, फिर इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो इ-, इ-, इतना मिलेगा, फिर इसका इसमें करेंगे तो इतना मिलेगा, ठीक है ना। अगर वापस से आप इसी को अगर सॉल्व करेंगे ना तो ये मिल जाएगा। हमने यहाँ से एट के पावर पाँच क्या लिया है, कॉमन लिया है ना। अब जब यहाँ से कॉमन हमने लिया है तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि एट के पावर पाँच, और देखिए इसके बीच में क्या है, सिंबल कुछ का भी नहीं है ना, ना तो प्लस का ना तो माइनस का, तो यहाँ पे क्या होता है, गुणा होता है, होता है ना। अब यहाँ से एक प्लस दो, ए, सॉरी, एक प्लस एक प्लस एक प्लस क्या होगा, चार हो जाएगा, तो हम चार लिख देंगे, ठीक ना, लिख देंगे ना। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें करना है कि एट के पावर पाँच को ऐसे लिखेंगे गुणे, अब चार को लिखेंगे चार को, तो चार को हम दो के पावर दो लिख सकते हैं, क्यों होता है कि नहीं। तो दो के पावर दो क्या होता है, चार होता है, मतलब दो गुणा दो बार चार ही आएगा। अब उसके बाद आठ के पावर पाँच को क्या लिखेंगे, देखिए आठ को हम क्या लिखेंगे, आठ को, तो इसी आठ को लिखेंगे दो के पावर तीन, तभी ना आठ आएगा। आठ को हमने क्या लिखा है, दो के पावर तीन लिख दिया ना। अब यहाँ से ऊपर जो है पाँच, अब पाँच कर देंगे गुणे यहाँ से दो के पावर दो, ठीक ना। इसके बाद क्या होगा, तो उसके बाद हम पावर का गुणा करेंगे पावर में, तो यहाँ से पावर तीन भी है पावर पाँच भी है, तो तीन गुणे पाँच क्या हो जाएगा, पंद्रह, तो क्या हो जाएगा दो के पावर पंद्रह गुणे दो के पावर दो। अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ से जो हमारा बेस है वो क्या है, सेम है, कि दो के पावर पंद्रह गुणे दो के पावर दो, मतलब बेस सेम है तो पावर क्या होगा, ऐड होगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि दो के पावर पंद्रह प्लस दो, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा सिंपली कि दो के पावर सत्रह, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।